Hello everyone, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, मैं बना रही हूँ कच्चे और पक्के आम को मिलाकर फ्रूटी। फ्रूटी जो आप मार्केट से लेकर के आते हैं, इसे हम घर पे बनाएंगे और ये इतनी ज़्यादा टेस्टी होती है कि आप अगर इसे एक बार बनाकर पिए तो आप मार्केट से फ्रूटी लाना ही बंद कर देंगे। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। तो आइए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। फ्रूटी बनाने के लिए हमें चाहिए दो कच्चे आम और दो पके आम। कच्चे आम हमें लेना है खट्टे वाले और पके आम हमें बिना रेशे का एकदम मीठा आम लेना है। इसे हम धुल करके छील लेंगे और छोटे-छोटे पीस में काट लेंगे। आम को हमने छील लिया है, इसमें बिल्कुल भी छिलका नहीं लगा होना चाहिए और इसको हम छोटे-छोटे पीस में काट ले रहे हैं। इसी तरीके से हमें कच्चा आम भी काट लेना है। आम को हम काट लेंगे तो हम इसे उबालेंगे। आम कट गया है, अब इसको हम उबलने के लिए रख देते हैं। पानी को हम गरम करेंगे, इसमें कच्चा आम और पक्का आम दोनों मिलाकर रख देंगे और ये उबाल आने लगे तब हम इसमें डाल देंगे चीनी। चीनी हम आधी कटोरी डाल रहे हैं क्योंकि फ्रूटी मीठी होती है तभी ये ज़्यादा टेस्टी लगती है। और इसको हम उबालेंगे पाँच मिनट के लिए। ये पाँच मिनट में एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। आम एकदम से सॉफ्ट हो गया है। अभी हम गैस को कर देंगे बंद और इसको हम ठंडा करेंगे। जब ही ये आम ठंडा हो जाए तब हम इसको लेंगे, मिक्सी के जार में डालेंगे और इसे हमें सीधे पीस लेना है, ना पानी डालना है ना कुछ, बस इसको हमने पीस लिया है और एकदम गाढ़ी फ्रूटी बन कर के तैयार है। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अभी हम इसको आइस क्यूब में डालेंगे। आइस क्यूब हमने थोड़ी ज़्यादा ली है क्योंकि फ्रूटी ठंडी ठंडी ही अच्छी लगती है। और सारी फ्रूटी को हम इसमें डाल देंगे। पाँच मिनट के लिए इसको रखेंगे और ये एकदम से ठंडा हो जाएगा और अच्छे से मिला देते हैं। आप इसको जितना भी गाढ़ा या पतला रखना चाहें रख सकते हैं। मार्केट की जैसी फ्रूटी होती है, हमने इसको उतना ही पतला रखा है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप इस तरीके से फ्रूटी बना कर के पिए घर में, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। और आपने एक बार इसको पी लिया ना तो मार्केट की फ्रूटी लाना ही बंद कर देंगे क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और ये मुझे केशव ने कहा कि बुआ फ्रूटी की वीडियो बनाओ, तो मैंने कहा कि फ्रूटी की वीडियो तो बहुत सारी बनी है। तो उसने कहा कि बुआ कच्चे आम और पक्के आम को मिला के उबाल के बनाओ, तो उसने मुझे फ्रूटी बनाना भी सिखा दिया और घर में सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आई। और अभी मैं फ्रूटी बिल्कुल भी बाहर से मंगाने वाली नहीं हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, मार्केट से भी अच्छी, क्योंकि इसको हम चाहे जितना गाढ़ा और पतला अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो आप इस तरीके से फ्रूटी बनाकर पीजिए, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। इस तरीके से आप आम के सीज़न का मज़ा लीजिए और आम की कई सारी ड्रिंक बनाकर पीजिए और अपने बच्चों को घर की बनी फ्रूटी पिलाइए, ये बिल्कुल भी नुकसान नहीं करेगी। तो दोस्तों, आपको मेरी ये फ्रूटी बनाने की रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching my video.